क्योंकि टीम IQOOSOUL तो पुश करना चाहती है, उन्हें वो फिनिशेस चाहिए, they want this fight. And कमाल की बात है ना कि अगर आप चाहें तो आप इस बैटल को खत्म करके ग्लोबल स्पोर्ट्स के साथ भी बैटल में जा सकते हैं, आपको थोड़े और फिनिशेस मिल पाएंगे, but again you need to win this one, क्योंकि निंजा भी, भी है और मैं कहता हूं हमेशा कि अगर निंजा जॉड है तो मुमकिन है। निंजा ने देखा, शैडो ने डाउन किया, teamxspark के पास वो मौका रहेगा जरूर से निंजा दूसरे खिलाड़ी को भी डाउन करेंगे। कंफर्मेशंस टीम IQOOSOUL, ये तो आपको एक्सपेक्टेड नहीं था। यहां पर अब एक आखिरी खिलाड़ी माना मुझे बचे दिख रहे हैं। Now it's a one v two situation. Ninja और शैडो ने जिस तरीके से गेम पलट के रख दिया, ये तो सोचा नहीं होगा टीम IQOOSOUL ने। आपने ग्लोबल स्पोर्ट्स के साथ ड्रॉप क्लैश अवॉइड करके teamxspark के साथ दिया, बट अभी भी कुछ फायदा नहीं, माना कि चीज बहुत कम कर दी गई है। वो आखिरी खिलाड़ी थे और बदला लेने के लिए देखिए चाकू लेके आगे बढ़ते दिखे खिलाड़ी। Even pre fires are going on. Team तमिलास के भी खिलाड़ी हैं, दूसरा एंड में पीछे बैठे। मान्या, मान्या ओपन में एक गोली की और कनेक्शन चाहिए, शैडो ने वो कनेक्शन दी, इतनी दूर एस ट्वेल्व के कनेक्ट की।
No one v three
team IQOOSOUL बाहर, शैडो का one v three, and I told you one of the most underrated players है teamxspark के शैडो। एंड।
हमारा एक्सपीरियंस रहा है। तो गाइज अगर ये एक्सपीरियंस आप भी चाहते हैं तो जरूर चेकआउट कर लीजिएगा, इस वेबसाइट पे आपको लिंक मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पर बिल्कुल एक सटीकता का उदाहरण देता हूँ नजर आएगा। लेकिन टीम तबलास अभी भी सर्कल के अंदर, उस घेराव के अंदर बैठकर वो सोच रही कि हम थर्ड पार्टी करें। तो देखिए टीम तबलास ऐसा पॉसिबल तो होता नजर आएगा, लेकिन टीम अभी के लिए टीम एक्सपार्क शैडो अभी आपने अब जस्ट आपने वो IQOOSOUL के अगेंस्ट पे एक वन we three करके दिखाया। क्या यहाँ पर एक वन we four हम एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं? जी हाँ, उम्मीदें बनती नजर आ रही है यहाँ पर teamxspark के शैडो कप्तान आईजीएल साहब की तरफ से। बट देखिए उस वक्त पे वो पॉसिबल तब भी हो पाया क्योंकि निंजा जॉर्ड का वो साथ था साथ में, लेकिन अभी के लिए वो इकलौते खिलाड़ी नजर आएंगे। बट अभी देखिए जैसे ही बीस आगे गए उनको भी नॉकआउट, दूसरा भी एक नॉकआउट। क्या यहाँ पर एक और क्लच देखने को मिलता नजर आएगा? जी नहीं, जी नहीं, एक अच्छी कोशिश शैडो के द्वारा। शैडो के लिए गाइस एक बार नाइस रहता है तो।